सोचा की आज जल्दी उठकर पढ़ाई की जाए जल्दी उठने की कोशिश भी की लेकिन उठ नहीं पाए सोचा की मन लगा कर पढ़ाई की जाए तो पढ़ाई में मन ही नहीं लगा फिर सोचा कि आज राद बर जाक कर पढ़ाई की जाए तो कब आख लट गई पता ही नहीं चला पता ही नहीं चलेगा कि कब तुम्हारी जिंदगी बरबाद हो गई है और जब पता चलेगा तब बहुत देर हो चुकी होगी तब पता चलेगा तब इस बात का एसास होगा कि पढ़ना जरूरी था लेकिन अभी अभी तो तुमारे लिए थोड़ी दिर मोबाइल चलाना जरूरी है थोड़ी सी दिर टीवी देखना जरूरी है दोस्त का फोन आ गया तो उससे बात करना भी जरूरी है फेस्बूक, इंस्टाग्राम, टिक टॉक पर एक बार नजर मारना भी बहुत जरूरी है तुमारे लिए शाम को दोस्तों के साथ किरकेट खेलना भी बहुत जरूरी है छोटी-छोटी चीजे हैं बड़े-बड़े कामों को रोगने की कब बज़े बन जाती हैं पता भी नहीं चलता ये बेवजय के चीजे को अपनी जरूरी कामों की लिस्ट से अभी निकाल कर फेख दो क्योंकि ये काम उतने जरूरी हैं ही नहीं जितना तुमने ने बना लिया है तुमें लग लग गई है इन सब चीजों की ये सारे काम करने के बाद जब थोड़ा वो समय बच जाता है वो समय तुम अपनी पढ़ाई को देते हो हमेशा ये बात याद रखना के सही समय पर उठाया गया एक छोटा कदम भविश्ची की बड़ी समस्याओं से बचाता है सोबे नीन नहीं खोलती है तो राद बर सोना बंद कर दो ठान लोगे आज सूरे उता देख कर ही दम लूँगा चाहे राद बर जागना पड़े राद बर जागकर बढ़ूँगा जब तक कि ये चेप्टर कंपलेट नहीं कर लूँगा खाना नहीं खाऊंगा क्योंकि तुमारे लिए कुछ भी जरूरी नहीं होना चाहिए कुछ भी नहीं न खाना न पीना न सोना और नहीं सोचना क्योंकि जब सोचने लग जाओगे तो कब मन भटक जाएगा कब अपनी किताबों को बंद करके खयालों की दुनिया में खो जाओगे पता ही नहीं चलेगा जब भी यह बात तुम्हारे मन में आये कि मुझसे नहीं होगा तो हमेशे अपने आपको याद दिला लेना कि तुमसे ही होगा दिन में 2-3 गंटे पढ़ाई करकर कोई बहुत बढ़ा तीर नहीं मार लेते हो दिन में 24 गंटे पढ़ने की ठाल लो अब तुम कहोगे कि ये तो पागलपन है तो दोस्त पागलपन जरूरी है साथारण लोगों की तरह सोचोगे उनकी तरह काम करोगे उनकी तरह छोटे टार्गेट बनाओगे तो जिन्दगी में कभी कुछ बड़ा चीन नहीं कर पाओगे बड़े-बड़े सपने देखने से बड़ी बड़ी बाते करने से किसी को सक्सेस नहीं मिलती वीडियो के अंद में बस इतना ही कहना चाहूँगा कि इस दुनिया में ऐसा कोई मुकाम ऐसी कोई मंजल नहीं है जो इनसान की पहुँच से दूर हो बिल गेट्स, स्टीफ जॉब, माइकल जेक्सन, सचिन तेनलकर, निलसर मंडेला ये जितने भी लोग सफल हुए हैं और इतिहास बदला है उन्होंने इन लोगों की सफलता का रास क्या है इन लोगोंने कभी ये नहीं सोचा कि मैं नहीं कर सकता बलकि इन लोगोंने हमेशा अपने मन में ये सोचा कि सिर्फ मैं ही इस काम को कर सकता हूँ और मेरा जण्व दुनिया में सिर्फ इसी काम को करने के लिए हुआ है इनके इसी विश्वास ने इन इन दुनिया का सबसे सफल व्यक्ति बना दिया और इन्होंने अपनी सोच से इस बात को साबित कर दिया कि इंसान जो भी चाहे वो कर सकता है बस जरूरत है तो एक द्रण सोच और कभी न तूटने वाले होसले की दोस्तों और आपने भी अपने मुकाम और अपने लक्ष को अपनी जिन्दगी बना लिया है तो बिना कुछ सोचे समझे बिना किसी की सुने अपने लक्ष को हासल करने के लिए पूरी शिद्दा से जुट जाईए और अपने मन में ये निश्य कर लीजे कि जब तक इस लक्ष को हासल नहीं कर लेता तब तक मैं किसी की रोगने से भी नहीं रुखूंगा अगर इस वीडियो में कई की बातों से अब सहमत हैं तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस प्रयास का हिस्सा बनिये और हमेशा इस बात को याद रखिए कि इस दुनिया में कोछ भी कर पाना असंबब नहीं है बस आप सकारात्मक सोच के साथ आपने लक्ष की तरफ बढ़ते चलिए मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मक उर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा सुनते रहिए मन की आवाज अगर आप पहली बार मेरी आवाज सुन रहे हैं तो अभी मन की आवाज मोटिवेशन को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरह के अच्छे मोटिवेशन ओडियोस को सुनने के लिए मुझे खबरिया पर फॉलो कर लीजिए